Hello friends, Kha Pee Lo kitchen में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। सर्दियों के मौसम में सूप का कुछ मज़ा ही अलग होता है। तो चलिए आज हम देखते हैं कुछ सूप की ही मज़ेदार रेसिपी। तो चलिए हम देखते हैं कि हम इसको कैसे रेडी करते हैं। तो फ्रेंड्स, इसके लिए आपको तीन टमाटर और तीन गाजर लेने हैं। आप अपने अकॉर्डिंग भी इसको ले सकते हैं। फिर हम गाजर और टमाटर को अच्छे से बॉईल कर लेंगे। हमने इसको काट कर बॉईल कर लिया है। फ्रेंड्स, आप लोग ध्यान रखें, ये थोड़ा ठंडा होने के बाद ही मिक्सर ग्राइंडर में इसको पीस लेना है आपको। और फिर उसके बाद हम इसका एक अच्छा सा पेस्ट तैयार कर लेंगे। ये देखिए फ्रेंड्स, पेस्ट तैयार हो चुका है। और फिर उसके बाद हमने कढ़ाई में वन फोर टी स्पून घी ले लिया है। हम लोग थोड़ा वेट करेंगे और जैसे ही घी पिघलता है, वन फोर्थ टेबल स्पून हम इसमें जीरा ऐड कर देंगे। और फिर उसके बाद हम वन फोर्थ टेबल स्पून कुटी हुई काली मिर्च ऐड कर देंगे। इसके साथ हम इसमें एक चुटकी हींग को भी मिक्स कर देंगे। फ्रेंड्स, अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप जल्दी से सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन प्रेस कर दीजिए। इसके बाद जो पेस्ट बनाया था वो हम इसमें ऐड कर देंगे। फ्रेंड्स, इसमें जो इम्पोर्टेंट है वो है कि हमको इसमें उबाली अच्छे से लेना है, क्योंकि सारा टेस्ट उसी पे डिपेंड है। उबाली लेने के बाद हम इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ये हमने इसको अच्छे से मिक्स कर लिया है। और फिर उसके बाद हम इसमें स्वाद अनुसार नमक ऐड कर देंगे। आप अपने स्वाद अनुसार नमक ले सकते हैं। और फिर हम उसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और फिर से हम उसमें एक उबाली ले लेंगे। और फिर हम इसमें स्वाद अनुसार शक्कर ऐड कर देंगे। आप अपने हिसाब से शक्कर ऐड कर सकते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, हमारा सूप रेडी हो चुका है। आप इसको अच्छे से मिक्स करके।
अब हम इसको सर्व करने के लिए तैयार करते हैं और अब हम इसमें ये देखिए हमारा रेडी हो गया है सूप। आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और मेरे वीडियो को लाइक कीजिए। Thank you for watching. अगली वीडियो में फिर मिलते हैं।